Asia Cup 2023 का तीसरा महामुकाबला भारत पाकिस्तान के बीच खत्म हो चुका है और इस मैच के खत्म होने के बाद Asia Cup 2023 के Points Table में बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिला। तो इस वीडियो में हम आपको Asia Cup 2023 का नया Points Table बताएंगे और हम आपको ये भी बताएंगे कि आखिर कौन सी चार टीमें सुपर फोर के लिए क्वालिफाई कर चुकी है। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन होगा, वीडियो में शुरू से लेकर के अंत तक बने रहे। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो आइए जानते हैं Asia Cup 2023 के नए Points Table को। तो सबसे पहले बताना चाहूंगा कि एशिया कप में टोटल छह टीमें पार्टिसिपेट कर रही है, जहां पे ग्रुप ए में भारत, पाकिस्तान, नेपाल को रखा गया, वहीं ग्रुप बी में श्रीलंका, अफगानिस्तान और बांग्लादेश को रखा गया। तो आइए जानते हैं आज के मैच से जुड़ी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो भारत की टीम ने टॉस जीत करके पहले बैटिंग करने का फैसला किया और टीम इंडिया यहां पे दो सौ छियासठ रनों का टारगेट दिया पाकिस्तान को। और इस मैच में भारत की तरफ से शुभमन गिल, विराट कोहली और इसके साथ ही रोहित शर्मा का बल्ला नहीं चला, लेकिन हार्दिक पांड्या, ईशान किशन ने बहुत ही बढ़िया बल्लेबाजी किया और टीम इंडिया को सम्मानजनक स्कोर तक पहुंचा दिया, यानी कि भारतीय टीम दो सौ छियासठ रन बनाने में सफल रही। तो आइए जानते हैं Points Table को। शुरुआत करेंगे ग्रुप बी के Points Table के साथ। तो ग्रुप बी के Points Table में जिन तीन टीमों को रखा गया है उनका नाम है श्रीलंका, अफगानिस्तान और बांग्लादेश। तो ग्रुप बी के Points Table में तीसरे स्थान यानी कि बॉटम पे है बांग्लादेश की टीम और बांग्लादेश ने अभी तक इस एशिया कप में सिर्फ और सिर्फ एक मैच में पार्टिसिपेट किया और उस मैच में बांग्लादेश की टीम को श्रीलंका के हाथों हार का सामना करना पड़ा। तो फिलहाल बांग्लादेश एक में से एक मैच हारने के चलते जीरो अंक के साथ Points Table में सबसे बॉटम पे है और बांग्लादेश का जो नेट रन रेट है वो माइनस जीरो दशमलव नौ पाँच एक है। और बांग्लादेश की टीम को यहां पर से अगर सुपर फोर में जाना है तो इनको अपने अंतिम मैच में किसी भी हालत में अफगानिस्तान को हराना पड़ेगा और इसके साथ ही प्रे करना होगा कि अफगानिस्तान की टीम अपना अंतिम मैच श्रीलंका के हाथों हार जाए। तो यहाँ पे बांग्लादेश की टीम अपने अगले मैच में अफगानिस्तान को हराने का पूरा प्रयास करेगी और अगर बांग्लादेश हार जाएगी तो ये टीम वहीं पर से एशिया कप से डिस्क्वालीफाई कर जाएगी। इसके बाद Points Table में दूसरे स्थान पे अफगानिस्तान की टीम और अफगानिस्तान Asia Cup 2023 में अभी तक कोई भी मैच नहीं खेला, तो अभी अफगानिस्तान ग्रुप बी के Points Table में सेकेंड पायदान पे काबिज है और अफगानिस्तान की टीम जैसे ही अपना पहला मैच खेलेगी तो ग्रुप बी का Points Table और भी ज़्यादा उथल पुथल मच जाएगा। तो हम लोग अफगानिस्तान के पहले मैच का वेट करेंगे। तो आइए जानते हैं ग्रुप बी के Points Table टॉपर के बारे में। तो ग्रुप बी का जो पॉइंट टेबल टॉपर है वो है मेजबान श्रीलंका और श्रीलंका ने अभी तक Asia Cup 2023 में सिर्फ एक मैच खेला और इस मैच में श्रीलंका के गेंदबाजों के शानदार प्रदर्शन के बदौलत बांग्लादेश को 200 से भीतर ऑल आउट कर दिया गया और जवाब में श्रीलंका की टीम ने बड़े ही आसानी से बांग्लादेश को हरा दिया। तो अभी श्रीलंका की टीम एक मैच खेल चुकी है Asia Cup 2023 में, तो एक में से एक मैच जीतने के चलते दो अंक के साथ श्रीलंका Points Table में सबसे टॉप यानी कि शिखर पे है और श्रीलंका का जो नेट रन रेट है वो plus zero point nine five one है और श्रीलंका की टीम यहाँ पे आप मान के चल सकते हो कि सुपर फोर में जा चुकी है। तो आपके हिसाब से श्रीलंका सुपर फोर में तो चली गई है, क्या श्रीलंका एक बार फिर से एशिया कप की ट्रॉफी उठा पाएगी या फिर नहीं, कमेंट में जरूर बताएं। तो आइए जानते हैं हम सबसे इंपॉर्टेंट ग्रुप ए के Points Table को। तो ग्रुप ए में जिन तीन टीमों को रखा गया है उनका नाम है पाकिस्तान, भारत और नेपाल। तो ग्रुप ए के Points Table में तीसरे पायदान यानी कि बॉटम पे जो टीम है वो है नेपाल की टीम, जहां पे नेपाल ने अभी तक Asia Cup 2023 में सिर्फ और सिर्फ एक मैच में ही पार्टिसिपेट किया और जिस मैच में नेपाल को पाकिस्तान के हाथों 200 से ऊपर के रनों से हार का सामना करना पड़ा। तो फिलहाल नेपाल एक में से एक मैच हारने के चलते जीरो अंक के साथ Points Table में सबसे बॉटम पे है और नेपाल का जो नेट रन रेट है वो माइनस चार दशमलव सात छः जीरो है और नेपाल का इतना खराब नेट रन रेट है कि ये टीम 100% Asia Cup 2023 के सुपर फोर के दौर से बाहर हो चुकी है।
वहीं Points Table में दूसरे स्थान पे है यहाँ पे भारत की टीम, जहाँ पे भारत की टीम ने Asia Cup 2023 में अभी तक सिर्फ और सिर्फ एक मैच में पार्टिसिपेट किया, जिस मैच में भारत की टीम ने पाकिस्तान का सामना किया है और भारत ने टॉस जीत करके पहले बल्लेबाजी करते हुए दो सौ छियासठ रन बनाए, जहां पे भारत की तरफ से ईशान किशन और हार्दिक पांड्या दोनों ही बल्लेबाजों ने 80 से ऊपर रनों की आतिशी पारी खेली, लेकिन बावजूद इसके टीम इंडिया दो सौ छियासठ रन ही बना पाई। हालांकि टीम इंडिया के कैप्टन रोहित शर्मा, इसके साथ ही सुपरस्टार विराट कोहली और शुभमन गिल जैसे बैट्समैन फ्लॉप थे, लेकिन फिर भी भारत ने सम्मानजनक स्कोर बनाया और जब पाकिस्तान की टीम बैटिंग करने आई तो यहाँ पे बारिश रुकने का नाम नहीं ले रहा था, जिस वजह से मैच को रद्द कर दिया गया। तो भारत की टीम को इस मैच से सिर्फ और सिर्फ एक अंक प्राप्त हुआ। तो भारत की टीम फिलहाल एक में से एक मैच रद्द खेलने के चलते एक अंकों के साथ Points Table में दूसरे पायदान पे काबिज है। और टीम इंडिया के नेट रन रेट के बारे में बात करें तो इनका net run rate plus zero point zero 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 है, क्योंकि भारत ने कोई भी कंप्लीट मैच नहीं खेला। वहीं Points Table में सबसे शिखर पे है पाकिस्तान, जिसने अभी तक टोटल दो मैचों में पार्टिसिपेट किया, जहां पे एक मैच में तो पाकिस्तान को जीत मिल गया, लेकिन इनका एक मैच आज भारत के खिलाफ रद्द हो गया। तो पाकिस्तान दो में से एक मैच जीतने और एक मैच रद्द खेलने के चलते तीन अंकों के साथ Points Table में सबसे शिखर पे है और पाकिस्तान की टीम एशिया कप के सुपर चार में जा चुकी है। तो ये था एशिया कप का नया Points Table.